लेकिन असली यूनियन जो होती है ना दोस्तों, वो आपको काम नहीं दिलाती है, लेकिन आपके मान सम्मान को दिलाती है। काम तो आप ढूंढ ही लेंगे, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारे जो है ना प्रॉब्लम इस फिल्म इंडस्ट्री में होते हैं। उसके लिए आपके साथ ये यूनियन कैसे खड़ी रहती है, इस घटना को आज मैं आपको बताने वाला हूँ। अभी हाल ही में गोरेगांव के जो फिल्म सिटी है वहाँ पे एक शख्स थे, यानी एक कलाकार थे जो अपनी फिल्म की शूटिंग के लिए जा रहे थे, तो वहाँ के सिक्योरिटी गार्ड ने उन्हें रोक दिया। अब क्यों रोका और वहां पर कौन सी यूनियन ने आके उनका सपोर्ट किया दोस्तों, और कैसे ये पूरी घटना हुई, ये आज मैं आपको बताने वाला हूं। आज आपको बताऊंगा कि भाई यूनियन और क्या क्या काम करता है, इसकी क्या होती है पावर। आप में से बहुत सारे लोग बिल्कुल नए हैं, मुझे बिल्कुल नहीं जानते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रामा यादव और इस फिल्म इंडस्ट्री में कैमरा टेक्नीशियन का काम जो है मैं कई सालों से कर रहा हूं और वहीं से बहुत सारी जानकारी लेके आप लोगों के लिए आते रहता हूं कि कैसे मिलेगा काम, कौन कौन सा काम आप कर सकते हैं, असली नकली कार्ड के बारे में, बहुत सारी यूनियन के बारे में, उसके फ़ायदे क्या क्या हैं, ये सब आप लोगों के लिए अलग अलग वीडियो बनाते रहता हूं। ये एक वीडियो बिल्कुल मत देखिए, इसके अलावा भी बहुत सारी वीडियो है, जाके देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पता नहीं कौन सी वीडियो आपकी किस्मत को चमका दे। खैर, अभी हाल ही में एक घटना हुई गोरेगांव जो फिल्म सिटी है उसके अंदर एक कलाकार हैं जिनका नाम वासु पाटिल है, वो अपनी फिल्म की शूटिंग के लिए जा रहे थे। अब सिक्योरिटी गार्ड वहां के बड़े कड़क हो गए, उन्होंने कहा भैया रुक जाइए, आपका आईडी दिखाइए। अब ये भाई साहब ने अपना जो है यूनियन कार्ड उनको दिखाया कि भैया ये मेरा यूनियन कार्ड है, आप मुझे जाने दीजिए। सिक्योरिटी गार्ड ने कहा कि भैया ये यूनियन कार्ड हमारे यहाँ नहीं चलता। आप में से कई सारे लोगों के साथ भी ये हुआ है और वो आप लोग लौट गए। लेकिन इन्होंने भाई ये कहा कि भैया ये यूनियन तो बहुत पुराना है और ये संगठन भी बहुत पुराना है, तो भैया ये क्यों नहीं चलेगा। तो भैया इस बात पर सिक्योरिटी और इनके जो है थोड़ी बहस हो गई। अब इसकी जानकारी इन्होंने क्या किया, अपने यूनियन को दिया। अब यूनियन का नाम सुन लीजिए, Akhil Bhartiya Marathi chitrpat mahamandal. भाई ये जो है ना यूनियन बहुत पुरानी है दोस्तों, इनका प्रभा देवी में ऑफिस है। इस तरह के बहुत सारे यूनियन है भैया। देखिए शिवसेना की भी अपनी यूनियन है, आपको पता ही होगा, आपका पास कार्ड होगा तो भाई। और इससे ज़बरदस्त जो यूनियन एक जो है बहुत पॉपुलर हुआ था वो था मनसे का। जी हाँ, महाराष्ट्र के जो है ना उस समय के राज साहब ठाकरे जी का एक यूनियन था, अभी भी है दोस्तों, चलता है। तो भैया इनका कार्ड बड़ा फेमस हुआ था, इनके बारे में आपको पता होगा। लेकिन देखिए इनकी भी जो है मराठी जो है चित्रपट mahamandal का जो कार्ड है, इनके बारे में उन्होंने कह दिया कि भाई ये नहीं चलेगा। आप बात सोचिए दोस्तों, हम कहाँ हैं, फिल्म सिटी कहाँ है, महाराष्ट्र में है, यहाँ की अपनी भाषा जो है मराठी है। अब उसको ही कह रहे हैं भैया कि ये नहीं चलेगा, ये तो भाई गलत बात है, ये बिल्कुल गलत बात है भाई। मैं भी निंदा करता हूँ इसकी, क्योंकि ऐसा चलेगा ही नहीं यार।
ये जो है film city ke andar अगर कोई मराठी फिल्म होती है तो उसे सब्सिडी दी जाती है, है ना। और यहाँ पर भाई हर जगह तो मराठी भाषा बोली भी जाती है और यहाँ का ही संगठन है, यहाँ का ही चित्रपट संगठन है और उसको ही कह रहा हूँ कि भैया नहीं होगा। भाई इस बात पे यूनियन वाले तुरंत अगले दिन वहाँ पर पहुँचे और इस तरह के तमाम यूनियन वाले जो है वहाँ पर पहुँचे। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है Akhil Bhartiya Marathi chitrpat mahamandal के जो माजी जो अध्यक्ष है और कलाकार हैं विजय पाटेकर पहुंच चुके हैं। साथ में शिव संग्राम चित्रपट संस्कृति विभाग के महाराष्ट्र अध्यक्ष जो है वो दीपक कदम जी भी वहां पहुंचे। और आपको बता दूं वेस्टर्न इंडियन फिल्म प्रोड्यूसर जो है वहां के जो अध्यक्ष हैं दिलीप दलवी भी पहुंच गए और भी बहुत सारे जो वहां पे विभिन्न विभिन्न जो संगठन के लोग हैं वहां पर पहुंचे और शांतिपूर्ण तरीके से इस बात की जानकारी जो फिल्म सिटी के जो मेन जो अध्यक्ष है ना वहां पर जो करता धरता है उनको जाकर मिलने की जो है विनती की और उनको मिलकर एक पत्र दिया और उनको कहा कि देखिए ऐसा है कि आप ये जो कार्ड बोलते हो नहीं चलेगा और आपके सिक्योरिटी गार्ड ने जो बदतमीजी की उसके लिए आपको माफ़ी मांगनी पड़ेगी और दोबारा इस तरह की हरकत किसी भी ऐसे जो कार्ड जो है हमारे जो यूनियन के लोग हैं, अगर हमारे यूनियन का कार्ड अगर कोई लेके आता है और उससे इस तरह की बदतमीजी और कहोगे कि नहीं चलेगा, ऐसा कहोगे तो भाई हम लोग यहाँ पे आंदोलन करेंगे और इसकी जिम्मेदारी आपको लेनी पड़ेगी। भाई ये सारी चीज़ें इतनी सारी पुरानी यूनियन है भाई, आप उनको ये बात की जानकारी नहीं थी। तो इस तरह से यूनियन जो है अपने वर्करों का, अपने कलाकारों का सपोर्ट करता है दोस्तों। आप सोचिए, इस घटना की जानकारी आपको इसलिए दे रहा हूं क्योंकि कई बार आप लोग को ये लगता है कि सिर्फ हम लोग कार्ड बनाकर काम कर सकते हैं। तो भैया ये कार्ड जो है, अच्छे यूनियन जो होते हैं वो केवल काम जो है ना, काम के लिए आपको कार्ड नहीं बना के देते, आपको संगठित रखते हैं, आपको मजबूत करते हैं। तो इस घटना से आपको पता चल ही गया होगा दोस्तों कि यूनियन की कितनी अच्छी ताकत होती है और आपको इसी को विचार करके एक अच्छी यूनियन का कार्ड बनाना चाहिए। थोड़े पैसे ज़्यादा लगते हैं लेकिन बहुत सारी जो फैसिलिटी है वो आपको मिलती है दोस्तों। तो अब आप समझ चुके होंगे कि आगे जाकर अगर आपको कार्ड बनाना हो तो किस यूनियन का कार्ड बनाना चाहिए। आपको यूनियन से लेकर कोई अगर प्रश्न होगा तो कमेंट बॉक्स में जाइए, आप वहां पर लिखिए, मैं उसका जवाब दूंगा, या तो मैं वीडियो बनाकर जरूर आपका जवाब दूंगा। भाई ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो भाई प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लीजिए, पता नहीं कौन सी वीडियो आपकी किस्मत को चमका दे। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।